जिला प्रशासन ने दुख्द उतपादकों और डेरी संचालकों पर शुकंजा कसना शुरू कर दिया है। कलेक्टर डॉक्टर एलिया राजा टी के निर्देशों के तहट खादेवम औशदी प्रशासन विभाग ने दुग्द उत्पादकों, देरी संचालकों और दुग्द निर्यातकों के वहानों को रोक कर दुग्द के सैंपल एकत्र किये। अधारताल छेतर में हुई इस कारवाई से हरकम मचा रहा। इस दौरान एकत्र किये गए दुग्द के नमूनों को जाज के लिए भीजा जाएगा। मौके पर जाज की गई और सैंपलों को लैब टेस्टिंग के लिए भुपाल भी भीजा जा रहा है। खाद देवम औशदी प्रशासन विभाग की अधिकारी कारवाई के दौरान मौके पर मौझूद रहें। जिला प्रशासन की इस कारवाई से दुग्द उत्पाद को में हडकंप मचा रहा। मंगलवार को एक दर्जन से ज्यादा दुग्द सैंपल एकत्र किये गए हैं जिनकी जाच रिपोर्ट आने का प्रशासन को इंतिजार है। गर्मेंट्स क्लेस्टर फेज दू के लिए जिला प्रशासन ने कुदवारी में जगह प्रदान कर दी है। कलेक्टर डॉक्टर इलया राजा टी का कहना है कि इससे रोजगार के आवसर बढ़ेंगे। यवाँ को बहतर आवसर प्राप्त होंगे। गर्मेंट्स नर्माण के छेतर में काम कर रहे लोगों के लिए एक उम्मीद भरी खबर है कि गर्मेंट्स क्लेस्टर का सेकंड फेज कुदवारी में बनेगा। इसके लिए जिला प्रशासन ने कुदवारी में जमीन आवंटित कर दी और सुविधाएं जुटाने के निरदेश भी जारी कर दिये हैं। इसके माद्यों से और रोजगार बड़ेगा और लोगों को होगे। और गार्मेंट क्लेस्टर में निरंदर इंकम भी आए। उसके लेकर भी इनकार्मेंट क्लेस्टर के एमडी और उनकी पूरी टीम काम कर रहे हैं। इंडियन कॉफी हाउस की इना ब्रांच वो जल्दी इना कुलवाए जा रहा है। बैंक ब्रांच इना जल्दी गुलवाए जा रहा है। और किसी कुछ लोगों का अडिशनल शॉप्स हैं। कमेश्यल एरिया से उसको आक्षन करने के प्रिक्रिया है। मैरे साब से ज्यादा ज्यादा पैसा उनको रखें। बहुत अच्छे से मैंटेंग भी हो सकता है। उसको पर भी हम लोग ब्यान दे रहे। एक पोर्टल भी निर्मित कर रहे हैं। उसमें बायर से आसानी से जा क्लेक्टर ने बताए कि लगभग साड़ी यूनिट प्रारंब हो चुकी है। वाशिन प्लान को प्रारंब करने की कोशिशें जारी हैं। शहर में असली नकली किनरों का विवाद थमता नजर नहीं आ रहा है। इलाके को लेकर आपसी खींचतान के बाद अब किनरों के एक गुट ने दूसरे किनर गुटों पर उनके गुरू की संपती कब जाने का आरोप लगाया है। इस मामली की शिकायत लेकर किनरों का पर फिर सामने आया है। एस पी कारियाले पहुंचे किनरों के एक गुट ने जन सुनवाई में शिकायत दे कर किनरों के दूसरे गुट पर गंभीर आरोप लगाये हैं। शिकायत करने पहुंचे किनरों ने पुलिस से मामले की जाच करने और कारवाई करने की मांग की है। हीरा भाई हमेशा बोलती हैं कि अच्छा करेंगे अच्छा नी करती हैं हमेशा प्रॉपर्टी हमारे जेवर को लेके रख लेती है जो हमारे बेटे बाप कब कब बेटर का होता है जिसींका एनका हक था वो कि छीन लिया गया झी तीनों का एक बैठी है वो सपना उसका वेविशोंन ने इत्ता रोय उनके हखने दिया गया और समेर्ण में तना झगड़ा किया गया है जिसका कोई बई बोल निंपाए जो पूर्व में डियाई जी महोदय ने हमारे इलाकों का फैसला कराय था तो फैसला समने इस्टाम पेपर पे किया था किनर गुरू होने अब हमारे किनर गुरू जैसे की नायक संजना गुरू है जो और नायक रानी गुरू है जो और नायक सोफी गुरू है जो इनके गुरू श शांत होने के बाद जो किनर ब्रादरी का हमारे सोना चांदी रुपईया जो हमारा मकान रहता है और जो हमारे छितर रहते हैं लिखित के वो पूरा कबजा कर लिए हाजी हीरावाई, हाजी पदमानायक और हाजी मट्टू और मुंताज बिल्डिंग में रहने वाले दिया किन किनर और हिना बाबा जो काले कपड़े पैंके घूमता है ये पांचों ने हमारे किनर गुरुओं की बस्तियां जेवरात मकान सोना चांदी हड़प लिए हैं जन सुनवाई में मारोदाल छेतर से आये एक आवेदक दीपक अहिरवार ने भी शिकायत दर्ज कराई दीपक न जन सुनवाई में शिकायत लेकर आए आवेदकों की शिकायतों को सुनने के बाद डिएसपी मुख्यालेत तुशार सिंग ने उन्हें शिकायतों की जाच करने और विधी संबत कारवाई करने का आश्वासन दिया जबलपुर की ओर्डिनंस फैक्टरी खमरिया में एंटी टैंक मैंगो बम की टंग्स्टन राट चोरी होने का मामला सामने आया है सुरक्षा कर्मियों ने फैक्टरी के एक कर्मचारी को चोरी करने के मामले में खमरिया पुलिस के सुपूर्द किया है कर्मचारी से 57 किलो से ज्यादा टंगस्टन रौट बरामत की गई है इस मामले की जाज खमरिया पुलिस कर रही है जबलपुर की ओर्डिनेंस फैक्टरी खमरिया में एंटी टैंक मैंगो बम की टंगस्टन रॉड की चोरी करने का मामला सामने आया है इस मामले में फैक्टरी के कर्मचारी संतोष कुमार को सुरक्षा कर्मियों ने खमरिया पुलिस के सुपुर्द किया है संतोज से 57 किलो टंगस्टन रॉड बरामत की गई है ये वही टंगस्टन की रॉड है जिसका इस्तिमाल बमों में किया जाता है जिससे टैंक द्वस्त होते हैं खमरिया पुलेस अब पूरे मामले की परताल कर रही है जितने भी प्रक्रम में आरोपी संदिक्तता होगी उन सभी की गुरुद अपन कारवाई करें एसमें कुछ टंगस्टन की राड होगे रहा है वह थोड़ी किम्ती होती है बताया जाता है कि जिस फैक्टरी करमी को चोरी के आरोप में पकड़ा गया है वो करमचारी संतोष कुमार पहले सुरक्षा विभाग में दर्बान था बाद में पदोन्नती मिलने के बाद उसे उद्योग करमचारी के तौर पर शामिल किया गया मामला देश की सुरक्षा से भी जुड़ा हुआ है जिसकी खमरिया प्रमंदन भी गंभीरता से जांच कर रहा है EOW के शिकंजे में आये विशप PC सिंग के एक एक कारणा में EOW की जांच टीम के सामने खुल कर आ रहे है EOW की टीम ने मंगलवार को शेक्षनिक संस्थाओं और सोसाइटी से जुड़े पांच लोगों को पूछताज के लिए कार्याल है बुलाया इस दोरान ये भी बात सामने आई कि विशप PC सिंग ने अपने सबसे करीबी सुरेश जैकब के पुत्र शितेज जैकब को भी स्कूल का प्राचारे बनाया था ब्रश्टाचार के आरोपों में घिरे विशप PC सिंग के जेल जाने के बाद भी उनके एक एक कारणा में EOW की जाच टीम के सामने आ रहे हैं एक तरफ EOW की टीम विशप PC सिंग के करीबी सुरेश जैकब की सरगर्मी से तलाश कर रही है तो वहीं दूसरी और ये बात भी सामने आई है कि विशप PC सिंग ने सुरेश जैकब के पुत्र शितेज जैकब को भी एक स्कूल का प्राचारे नियुक्त किया था मंगलवार को EOW की टीम ने डायोसिस के अंतरगत आने वाली शैक्षनिक संस्थाओं के प्राचारे सहित पांच लोगों को कारियालाय बुला कर पूछताच की इसके अलावा EOW ने ED को पत्र लिख कर प्रकरन और FIR से जोड़ी जानकारियां भी साज़ा की हैं कोख्यात सटोरिय सतीज सनपाल के गुरगे दिलीब खत्री के भाई और इनामी आरोपी संजय खत्री और विवेक खत्री ने मंगलवार को नियायलाय में सरंडर कर दिया जहां से नियायलाय ने दोनों को जेल भेज दिया है इन आरोपियों के विरुद्ध ओम्ती धाने में अपराद पंजी बद्धा प्रकरन में अभी तीन आरोपी दिलीब खत्री अंकेत पमनानी और हरीश मनानी फरार हैं कुख्यात सटोरिय सतीज संपाल की गुर्गों दिलीब खत्री के फरार भाईयों संजे खत्री और विवेक खत्री ने मंगलवार को नियायलाय में सरंडर कर दिया दोनों को कोट ने जेल भेज दिया है कुम्ती पुलिस बुधवार को दोनों को पुलिस रिमान पर लेने की अरजी कोट में दाखिल करेगी पुलिस के मताबिक संजय विवेक और अन्य लोगों के विरुद्ध महान अदर निवासी मनिंदर सिंग कंधारी की रिपोर्ट पर विबेन धाराओं के तहट प्रकरन दर्जिक किया गया था आरोपियों की गिरफतारी पर इनाम भी गोशित था मामले में दिलीव खटरी, अंकित, हरीश, मनानी अब भी फरार हैं इन सभी आरोपियों ने सट्टे की रकम की वसूली करने के लिए बंदू की नोग पर शिकायद करता के परिवार को बंदक बनाकर रसल चौक स्थित, चावला रेस्टोरेंट और मकान की रेजिस्ट्री अपने नाम करवा ली थी ये थाना उंती के अपरात करवांग 260, अबलिक 22, धारा 384, 386, 389, 120 भी ताजी रातेंग में इसमें मामली में पांच आरोपी थे जिसमें से दो आरोपी संजय खत्री एबं बिवेक खत्री पुलिस को बिना सूचना के सिधे कोर्ट में CGM साहब कहां सरेंडर किये हैं, जिनका माननी न्याले द्वारे ग्रिफतारी वारंट जारी कर दिया गया है, जो जेल चले गया है, पुलिस अग्रिम कारिवाही उसमें कर रही है, जिनका कल प्रियार लिया जाएगा, पुलिस क पुलिस के सटोरिय कहे जाते हैं, जिनका मामले का मास्टर माइंड फरार आरोपी दिलीप खत्री था, दिलीप ने अपने पिटा और कोख्यात सटोरिय सतीज संपाल की दम पर शहर और आसपास के जिलो में ऑनलाइन क्रिकेट के कारोबार का बड़ा नेट्वर्क खड़ा किया, पुलिस अब संजय खत्री और विवे खत्री को पूछताच के लिए रिमांड पर लेकर इनके फरार भाई दिलीप खत्री और अन्य आरोपियों का पता लगाएगी मदिप्रदेश वुशु संग से निश्कासित किये गए पूर्व सहसची मनोज गुपता को संजीवनी नगर थाना पुलिस ने गिरफतार करने के बाद न्यायले में पेश करते हुए जेल भेज दिया है संबार की रात आरोपि को पुलिस ने गिरफतार किया था पुलिस के मताबिक मनोज गुपता के विरुद धमकी देने समेट आप्राकरतिक रत्त किये जाने का मामला संजीवनी नगर थाने में दर्जक किया गया था आरोपी तभी से फराद चल रहा था उसने नियायले में अगरिम जमानत की अरजी भी लगाई थी लेकिन नियायले ने उसे खारिज कर दिया था पुलिस ने सुमबार की राग उसे गिरफ़तार किया और मंगलवार को नियायलाय में पेश किया जहां से नियायलाय के निर्देश पर उसे जिल भेज दिया गया जानकारी के अनसार पूर्व में भी मनोज गुपता को दुराचार के मामले में पुलिस गरहतार कर चुके है इस मामले में नियाएलाई ने उसे बरी कर दिया था 498-1 का अपरात पंजीबद हुआ था कुछ समय पहले जिसमें जो अक्यूज है वो मनोज गुपता है जो मद्य प्रदेश भूशु संगर के पूर्व अध्यक्ष रहे चुके है बाद में इसी प्रकरण में धारा बढ़ी और 377 की काईमी की गई थी जिसमें जो अक्यूज है वो फरार चल रहे थे कुछ दिनों से कल ही संजीली नगर थाना चेतर से इनको गरफतार किया गया है और आज कोट में इनको पेश किया गया है रैट टाउन स्थित सेंटरल किड्नी हॉस्पिटल में आयूश्मान ये उजिना में हुए परजिवारे के मामले में SIT ने साक्षियों को मजबूत करने के लिए तीन डॉक्टर्स के हस्ताक्षरों के नमूने हैंड राइटिंग एक्सपर्ट को भेजे हैं पुलिस को अस्पताल में मिली मरीजों की फाइलों में पैथलोजी के दो डॉक्टरों और एक विजिटर डॉक्टर के हस्ताक्षर मिली थे लेकिन पुलिस पूछदाच में इन डॉक्टरों ने अस्पताल से कनेक्शन होने की बाद से इंकार किया था रैट डाउन स्थित संटर इंडिया क्रिटनी हॉस्पिटल में हुए आयुशमान योजना फर्जीवारे की जाँच में सामने आई सबूतों को मजबूत करने के लिए साइटी की टीम ने तीन डॉक्टरों की हैंडराइटिंग के असल नमूनों को हैंडराइटिंग एक्सपर्ट को जाँच के लिए भेजा है अस्पताल में मिली मरीजों की फाइल में पुलिस को दो पैथोलोजी डॉक्टरों और एक विजिट डॉक्टर के हस्ताक्षर मिले थे पुलिस को शंका है कि अस्पताल संचालक डॉक्टर दुहिता पाथक और किट्नी रोग विशेशग्य डॉक्टर अश्विनी पाथक ने इन डॉक्टरों के हस्ताक्षर और नाम का उप्योग कर बड़ा फर्जिवारा किया है SIT ने अस्पताल के अकाउंटेंट और P.A. को भी पूस्ताज के लिए बुलाया और एहम जानकारिया जुटाने की कोशिश की इस पूरे प्रकरण में डॉक्टर अश्वनी पाथक उनकी पतनी डॉक्टर दुहिता पाथक फिलाल जिल में है निगर निगम चौक के समी पिस्थिद पैटोल पंपर एक युवक और पैटोल भरवा ने पहुँची दो युवतियों का विवाद हो गया पुलिस ने युवतियों की रिकोर्ट पर युवक के विरोद्ध प्रकरन दर्ज कर उसे गरफतार कर लिया है निगर निगम चौक के समीपिस्थित एक पैट्रोल बंप पर दो पहिया बाहन लेकर पैट्रोल भरवाने पहुँची बचाओ में आई युवतियों ने भी युवक की पिटाई शुरू कर दी जिससे पैट्रोल पंप पर हंगामा मच गया गटना की जौनकारी रगते ही ओंती थाना पुलिस मौके पर पहुँच गई पुलिस ने युवतियों की शिकायत पर युवक के खिलाव वेबिन धाराओं के तहर प्रकरण दर्ज कर उसे गिरफ़तार कर लिया है तीन पर तेस्थी थी ये पैट्रोल पंप में दो युवतियों का एक युवक से विवाद हुआ था उसमें युवक के द्वारा युक्तियों के साथ मार्कवीट की गई है sounds और जान समाने की धंगी के धाराओं का हमने प्रकण पंजी बती किया है प्रकण अभी विविश्चना में है और उपी युग कमने कि रफ्तार कर लिया है यह घटना पेट्रोल पंप में लगे सीची टीवी कैमरों में भी कैद हो गई है संसकारधानी में पितरपक्ष के आउसर पर विभन धार्मी कारिक्रमों का करम जारी है लोग पूजन पाठ और भंडारों का आयूजन कर अपने पूरवजों को याद कर उनका आशिरवाद प्राप्त कर रहे हैं पितरपक्ष के आउसर पर श्री नात की तलईया इस्थेत बालाजी हनुमान मंदिर में प्रती दिन भंडारे का आयूजन किया जा रहा है शनिवार को पितरपक्ष की दश्मी तिथी पर बालाजी हनुमान मंदिर में सुन्दर कान का पाठ हुआ और उसके पश्चाज बंडारे के माध्यम से लोगों को प्रसाद का वितरंड किया गया सुन्दर कान पाठ आयूजन किया गया जिससे जिसमें की भक्ती में माहूल था सुन्दर कान पाठ हुआ और हम सभी से अनुरोथ करते हैं कि ये भक्ती में कारी करम में सामिल होके पुनिलाप कमाए बंडा डिंडोरी और बंड के जल गरहन छेतरों में बारिश होने के कारण बंड में पानी की आवक हो रही है ऐसे में बंड के नौ जल द्वारों को खोल कर पानी की निकासी की जा रही है बांध के जल्दवारों से पानी छोड़े जाने का असर नर्मदा तटों पर साफ नजर आ रहा है मंगलवार को बर्गी बांध का जल्स्तर 422.9 मीटर दर्ज किया गया था बर्गी बांध के जल ग्रहन छेतरों में बारिश का करम जारी है ऐसे में बांध का जल्स्तर बढ़ रहा है मंगलवार को बर्गी बांध का जल्स्तर 422.9 मीटर दर्ज किया गया था बांध के जल्स्तर को नियंतरेत करने के लिए बांध के नौ जल दुआरों से पानी छोड़ा जा रहा है जिससे नर्मदा के गाटों और निचले इलाकों में जलिस्तर बढ़ा हुआ है मा नर्मदा तर्टुगारी गाट में भी नर्मदा नदी उफान पर है बर्गीवान का जलिस्तर 422.92 लेविल है और नो वेट खुले होए है आदे आदे मीटे की रेंच पर जिल्या प्रशासन द्वारा नर्मदा तर्टों पर निगाह रखी जा रही है और यहां आने वाले दर्शनार्थियों को भी सतरकता बरतनी की समझाईश दी जा रही है क्राइम ब्रांच और मड़ताल थाने की संयुक्त टीम ने अमरत विहार कालोनी के एक घर में जम्य हाई प्रफाइल जुए के फड़ पर छाबा मारा इस कारवाई के दौरान साथ जुआरी जुआ खेलते मौके पर गिरफतार किये गए जिनसे दो लाग बीस हजार शेसो दस रुपए साथ मोबाईल फोन बरामत किये गए मौके से एक क्रेटा कार एक मोटर साइकल और दुपहिया वाहन भी जब्त किये गए है मारोताल थाना छेतर की अमरेज विहार कॉलोनी में चल रहे हाई प्रोफाइल जुए के फड़ पर मारोताल थाना पुलिस और क्राइम ब्रांच की टीम ने छापा मारा इस दौरान मौके पर साथ जुआरी जुआ खेलते रंगे हाथों पकड़े गए पुलिस ने फड़ और जुआ खेल रहे जुआरियों से दो लाग बीस हजार रुपए नगदी साथ मोबाइल फोन जब्त किये वहीं मौके से एक क्रेटा कार, एक मोटर साइकल और दो पहिया वाहन भी बरामत किये गए हैं पुलिस के मुताबिक जुआ फड़ प्रवन सोनी के घर पर संचालित हो रहा था पुलिस ने मौके से रामपूर शक्तिनगर निवासी अंकित जरगर, कोतवाली निवासी प्रणाह सोनी, पनागर कुस्नेयर निवासी वासुदेव मिश्रा, शिवनगर कोतवाली निवासी अभिशेख सिंही, इंदराना मजोली निवासी, आरके असाटी, मजोली निवासी नरेंद्र गुपता उजार पुर्वा निवासी मनोज पटल को गिरफतार किया है। इसमें कुल राशी दो लाग बीस अजार शेसो की महन से बरामद वी। यह आरूपी अलग अलग थाना शेत्र के रहने वाले हैं। कुछ गोरकपुर, लोडगंज, मोजोली, कतो, कोतवाली यहां के रहने वाले हैं। सभी जबलपुर शेत्र की हैं। माडोताल पुलिस द्वारा सभी जुआरियों के विरुद्ध वैधानी कारवाई की जा रही है। खबरों का ये करम लगतार जारी है। आप देखते रहे हैं बी टीवी नियूज।